सो firewall की कंप्लीट इन्फॉर्मेशन एक वीडियो में आपको मिलने वाला है। प्रैक्टिकल पार्ट को लेकर यहाँ से थियरी पार्ट को और सारी चीज़ों को मैंने कवर किया हुआ है। एक वीडियो में मैं जब भी वीडियो सीरीज़ क्रिएट करता हूँ आप लोगों को ज़्यादा पसंद भी आता है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन भी मैं प्रोवाइड करने की कोशिश कर पाता हूँ। तो इस वीडियो में आपको कंप्लीट हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर बेस्ड firewall की इन्फॉर्मेशन मिलेगी। बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप firewall के बारे में समझ जाएंगे, उसके प्रैक्टिकल पार्ट को समझ जाएंगे और सारी चीज़ें। तो इवन then यहाँ पे देखो firewall के ASA पार्ट को भी मैंने कवर किया हुआ है, इसके प्रैक्टिकल्स पार्ट को कवर किया हुआ है, कैसे फंक्शन करता है, कैसे ट्रैफिक को मैनेज किया जाता है, कैसे सिक्योरिटी लेवल क्रिएट करते हो, ये सारी इन्फॉर्मेशन एक वीडियो में आपको मिलने वाला है। अगर आपको आइडिया है firewall के बारे में या आप रियली firewall के बारे में जानना चाहते हैं, नए हैं, बिगनर हैं, जो भी हैं, तो स्टार्टिंग से लेके एंड तक इस वीडियो को देखेंगे। अगर आप हमारा सपोर्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करके, अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, हमें बहुत हेल्प मिलेगी। ओके, सो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं firewall क्या है, कैसे फंक्शन करता है और firewall के कितने सारे टाइप्स होते हैं, firewall के टाइप्स होने और इसके फीचर में क्या डिफरेंसेस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की firewall मार्केट में कैसे अवेलेबल है और कैसे इसका काम होता है, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिलेगी। तो आप देख रहे हो काफ़ी चीज़ें मैंने यहाँ पे ऐड करने की कोशिश किया है। स्टार्टिंग के कुछ पार्ट हम लोग थियरी का कवर करेंगे जिसमें समझेंगे कि firewall एक्चुअली वर्क कैसे करता है और firewall क्यों एक नेटवर्क के अंदर आजकल बहुत ज़रूरी हो गया। ओके, सभी लोगों को पता है firewall क्या होता है। firewall एक तरीके का सिक्योरिटी टूल है, नेटवर्क सिक्योरिटी टूल है और इसके थ्रू हम लोग ट्रैफिक को मैनेज करने का काम करते हैं। सिंपल सभी लोगों को पता है कि एक तरीके का ये सॉफ्टवेयर बेस भी वर्क करता है, इसमें सॉफ्टवेयर बेस भी होता है ये, और ये हार्डवेयर बेस भी होता है। ओके, तो अगर सॉफ्टवेयर बेस की बात करें तो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में इनबिल्ट होता है और हार्डवेयर बेस की बात करें तो हमें अपनी नेटवर्क बाउंड्री में एक सॉफ्टवेयर, एक हार्डवेयर परचेज करके लगाना होता है। दोनों को समझने के लिए हमें सबसे पहले समझना होगा firewall क्या है, कैसे फंक्शन करता है। तो firewall is a network security device which is used to manage and filter the incoming and outgoing traffic. आपका अगर एक नेटवर्क है और इसके अंदर बहुत सारे पीसी काम कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं अपने आपके नेटवर्क को, सर्विसेज को, ये सारी चीज़ें, तो आउटबाउंड से मतलब कि बाहर की ट्रैफिक और अंदर की ट्रैफिक दोनों के बीच में एक firewall वर्क करता है जो इनकमिंग आउटगोइंग, आने और जाने के ट्रैफिक को मैनेज करता है। अब आने जाने की ट्रैफिक में क्या मैनेज करता है ये यहाँ पे बात करते हैं। Firewall handle the handle or filter the traffic between private and public network. Private network जो आपके नेटवर्क के अंदर यूज हो रहा है रिसोर्सेस, वो प्राइवेट नेटवर्क रिसोर्स हो जाएगा। जो बाहर के रिसोर्सेस आप यूज़ करते हो like Google, YouTube, Facebook, Amazon, whatever जितनी भी साइट्स होती है वो पब्लिक नेटवर्क होते हैं।
तो दोनों के बीच में जो कम्युनिकेशन हो रहा है उसके बीच में ये क्या करता है, एक फिल्टर करता है और ट्रैफिक को मैनेज करता है। The main function of firewall is to manage the unwanted access. मतलब अब समझ में आया कि इनके बीच में जो अनवांटेड एक्सेस होगा, अगर कोई भी बाहर का बंदा आपके नेटवर्क में कोई वायरस, स्पैम, मलेशियस कोड कुछ भी भेजने की कोशिश करेगा तो firewall उसको यहाँ पे बाउंड्री पर ही ब्लॉक करके उनको बाहर कर देगा और हमारे नेटवर्क की डिवाइस, यूजर इंफॉर्मेशन सब चीज़ों को सिक्योर करेगा। firewall 1980 से प्रॉपर तरीके से यूज़ में आने लगा और ये बहुत सारे टाइप्स में यूज़ होता है। पैकेट फिल्टरिंग के लिए होता है, proxy based firewall filtering use करी जाती है, स्टेटफुल इंस्पेक्शन के लिए यूज़ किया जाता है और नेक्स्ट जनरेशन firewall. इसके अलावा S R X and Palo Alto, Juniper और एच पी के बहुत सारे firewall यहाँ पे अवेलेबल हैं जिनका यूज कर सकते हो आप अपने नेटवर्क की इंफॉर्मेशन को सिक्योर करने के लिए। नेक्स्ट टॉपिक हमारा आ जाता है वर्किंग ऑफ firewall. तो firewall सबसे पहले इनबाउंड आउटबाउंड ट्रैफिक को मेंटेन करता है, किसी भी मलेशियस कोड को इनबाउंड आउटबाउंड जाने आने से रोकता है ये, अगर इसकी रूल या सिक्योरिटी लेवल को आपने मेंटेन करा है, प्रॉपर तैयार है तो। Firewall block the malicious access over a network. किसी भी तरीके का अगर कोई आपके नेटवर्क के अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, वो लेजिटिमेट यूज़र नहीं है, लेजिटिमेट या जो भी है लेजिटिमेट यूज़र आप बोलते हो, अगर वैसा यूज़र नहीं है तो आपका firewall या जो भी आपके नेटवर्क में firewall इम्प्लीमेंट है, चाहे वो होस्ट बेस हो चाहे वो नेटवर्क बेस हो, वो उसको आउट कर देता है और हमारे इंफॉर्मेशन को सिक्योर करता है। firewall क्विकली एक्शन करने का काम करता है। जैसे ही कोई इंफॉर्मेशन अटैक रिलेटेड कोई वर्क होता है या कोई हैकर अटैकर किसी भी तरीके की एक्टिविटी करने की कोशिश करता है, firewall तुरंत जो हमारा जेन्युइन यूज़र है उसको एक नोटिफिकेशन प्रोवाइड कर देता है। Firewall basically next generation firewall focus किया गया यहाँ पे मालवेयर और एप्लीकेशन लेयर अटैक के लिए और काफ़ी एडवांस लेवल पे ASA 505 का प्रैक्टिकल यहाँ पे आप सीखोगे 5505 का, जिसमें जिसमें आप बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टास्क को मैनेज करोगे और इसका प्रैक्टिकल पार्ट समझोगे। आगे बात करते हैं network layer and application layer inspection की। इंस्पेक्शन मतलब होता है निरीक्षण करना, चाहे वो एप्लीकेशन लेयर पे प्रोग्राम्स हो या एक्टिविटी हो या नेटवर्क लेयर पे हो। नेटवर्क लेयर हमारा एल थ्री पे वर्क कर रहा होता है, एप्लीकेशन लेयर हमारा सेवेंथ लेयर पे वर्क कर रहा होता है, तो ये आप लोगों को पता है एल एल सेवन, ओके। तो ये अब नेटवर्क लेयर firewall क्या करता है, अगर कोई भी एक्टिविटी आपके नेटवर्क में होती है, ओके, तो वो नेटवर्क पर ही उसको ब्लॉक करके बाहर कर देता है, आपके होस्ट यानी कि पीसी तक वो इन्फॉर्मेशन नहीं आती है ना, टीसीपी आईपी और उन्हीं चीज़ों तक वो ब्लॉक कर दिया जाता है। एक बार थोड़ा सा इसको पढ़ते हैं। नेटवर्क लेयर और पैकेट फिल्टर इंस्पेक्ट, ये क्या करता है, नेटवर्क लेयर या जो भी पैकेट फिल्टर होता है ये निरीक्षण करता है उन सारे पैकेट को जो रिलेटिवली टीसीपी आईपी के थ्रू हमारे नेटवर्क में हो रहे हैं, and not allowing packets To pass through the firewall unlessly the match the establish rule as rule set where the source and destination of the rule set is based upon internet protocol addresses not addresses and ports. अगर मान लिया आपने जो भी नेटवर्क पे firewall का रूल सेट कर रखा है तो इनकमिंग आउटगोइंग के बीच में अगर उस रूल को प्रोसीजर फॉलो नहीं होता है तो किसी भी तरीके से firewall उसको नेटवर्क के अंदर ट्रैफिक को ना इन होने देता है और ना ही नेटवर्क की ट्रैफिक को बाहर जाने देता है। तो ये हमारा नेटवर्क बेस्ड फिल्टरिंग हो जाता है। अगर हम यहाँ पे बोलें एप्लीकेशन बेस्ड firewall की इन्फॉर्मेशन थोड़ा बहुत, तो यहाँ पे हमें मिल जाता है एप्लीकेशन बेस में firewall do not layer inspection. ये हमारा network layer inspection, sorry, that do network layer inspection perform better than similar devices that do application layer inspections. Okay, जो application layer inspections पे काम करता है, the, the download is that unwanted applications or malware can pass over allowed port. अगर मान लिया कि आपका जो आपने कुछ डाउनलोड किया इंटरनेट से, आपने कोई इंफॉर्मेशन रिसीव किया ईमेल के जरिए, तो अगर वो किसी भी तरीके <coughs> सॉरी सॉरी किसी भी तरीके से अगर वो आपके नेटवर्क में एंट्री ले लेता है एच टी टी पी के, एच टी टी पी एस के पोर्ट को रिडायरेक्ट करके, तो उसके बाद वहाँ पे फिल्टरिंग होती है और वो वहाँ पे ब्लॉक कर दिया जाता है पर्टिकुलर प्रोग्राम द्वारा। तो अभी आप देख रहे हो विंडोज़ 10 में एक हमारा डिफेंडर बेस्ड firewall यूज किया जा रहा है एंटीवायरस, जिसके थ्रू firewall को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिला और हमारा पीसी ज़्यादा से ज़्यादा सिक्योर जोन में हो गया है। ओके, तो अभी इसका प्रैक्टिकल पार्ट मैं यहाँ पे आपको कवर करके दिखाऊंगा। नेक्स्ट पैकेट फिल्टरिंग की अगर बात करें, पैकेट फिल्टरिंग बेस्ड firewall होता क्या है, कैसे फंक्शन करता है, तो packet filtering is a firewall technique, एक टेक्निक है firewall की use to control network access by monitoring outgoing and incoming packets. Network के अंदर जो भी इनकमिंग आउटगोइंग पैकेट्स आ रहे हैं, जैसे हम मान लिया ये इंटरनेट है, आपका ये नेटवर्क बॉर्डर है, अब यहाँ पे firewall आपका इम्प्लीमेंट है, यहाँ से जो भी नेटवर्क अगर कोई यूज़र है वो बाहर सेंड कर रहा है या कोई बाहर से एक्टिविटी अंदर को आ रही है, तो उन दोनों के बीच में जो पैकेट सेंड और रिसीव हो रहा है उसको फिल्टर करता है, मॉनिटर करता है। उस मॉनिटरिंग के समय अगर रूल क्रिएट किया गया है firewall पे और उस रूल को वो फॉलो नहीं करते हैं, तो उस समय वहाँ पे जो firewall है वो उस पैकेट को क्या कर देता है, टोटली ब्लॉक कर देता है और नेटवर्क एक्सेस डिनाई कर देता है। तो ये हमें Security मिल जाती है। इसके अलावा प्रॉक्सी बेस्ड firewall होता है। प्रॉक्सी बेस्ड firewall में क्या होता है, a proxy firewall is a network security system that protects network resources by filtering messages as the application layer. Application layer पे ये प्रोटेक्ट करता है मैसेजेस को। और प्रॉक्सी firewall में एक प्रॉक्सी सर्वर होता है और जो भी हमारा एंटरप्राइज सर्वर होता है और firewall इनके बीच में स्टेब्लिश होता है, और ये हमारा क्लाइंट है और ये हमारा इंटरनेट एक्सेस होता है। तो इस तरीके से firewall की Security यहाँ पे प्रॉक्सी लेवल पे मेंटेन करी जाती है। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट स्टेटफुल इंस्पेक्शन के बारे में, तो in computing a stateful firewall is a network based firewall that individually tracks session of network connection and Transceiving it. Okay, stateful packets inspection, also referred so as dynamic packet filtering, is security feature often used in non-commercial and business network. Okay, stateful inspection में आप देख रहे हो क्लाइंट डायरेक्टली एक्सेस कर पा रहा है जो भी वेब सर्विस होती है और जो भी हमारा रूल क्रिएट किया गया है firewall का यहाँ पे उसके ज़रिए। ओके, तो ये हमारा इंटरनेट है, ये हमारा क्लाइंट है और ये firewall है। डायरेक्टली इनके बीच में कम्युनिकेशन होता है, स्टेटफुल कम्युनिकेशन होता है और यहाँ पे रूल के अकॉर्डिंग क्रिएट होता है जो भी हमारा इंस्पेक्शन होता है और वहाँ पे पैकेट फिल्टर होता है। अगर आप सॉफ्टवेयर बेस्ड firewall की बात करते हो तो आप अपने कंट्रोल पैनल को ओपन करोगे तो वहाँ पे firewall की सेटिंग मिलेगी। उस firewall की सेटिंग को अभी मैं आपको प्रैक्टिकली दिखा दे रहा हूँ, बट यहाँ पे सबसे पहला जो सेटिंग होता है वो होता है कंट्रोल पैनल होम की सेटिंग। अगर मैं यहाँ पे विंडो आर कंट्रोल लिख कर यहाँ पे एंटर करता हूँ ये, तो आप यहाँ पे देखो security and system. Security and system पे आने के बाद मैं यहाँ पे अभी एक मशीन टर्न ऑन कर लेता हूँ जिस पे आपको ये सारी lab दिख। सो गाइस, मशीन ऑन हो रही है, तब तक हम लोग इस चीज़ को समझते हैं क्या है, कैसे है, फंक्शन कैसे कर रहा है। ओके, नेक्स्ट इधर को हम लोगों को आ जाना है। ओके, मैं ये समझा रहा था। ओके, तो यहाँ पर क्या समझना है हम लोगों ने कि आपने देखा यहाँ पे कि जो भी हमारा firewall है वो सॉफ्टवेयर बेस्ड कुछ इस तरीके की सेटिंग प्रोवाइड करता है। अब यहाँ पे हमें क्या मिलता है, help protect your PC Windows Defender firewall. Defender मैंने बोला कि सॉफ्टवेयर आपके विंडोज़ 10 के पीसी में इनबिल्ट होता है और ये काफ़ी हाई लेवल की सिक्योरिटी हमें प्रोवाइड करता है। बट इतना भी नहीं है कि हम हर चीज़ को सिक्योर कर पाएँ। इवन then आप कैस्पर स्काई और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के एंटीवायरस यूज करते हो जो कि आप अपने कंप्यूटर को प्रोटेक्ट करने के लिए, जो कि firewall के साथ इंटीग्रेट होकर काम करता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें। इसके अलावा आप यहाँ पे firewall में क्या कर सकते हो, प्राइवेट एंड पब्लिक और गेस्ट नेटवर्क तीनों के लिए ये प्रोफाइल डेजिग्नेशन होता है नेटवर्क का, तीनों के लिए आप firewall इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे एक सेटिंग दिया हुआ है allow an app feature through Windows Defender firewall. अगर आपके कंप्यूटर पे कोई एप्लीकेशन है जिसको आप अलाउ करना चाहते हो कि वो हमारे firewall की सेटिंग का फॉलो करते हुए या firewall के आ, साथ वो इंक्लूड होकर काम करे और वर्क करे, तो उसको अलाउ कर सकते हो उस प्रोग्राम को डिफेंडर के साथ एक्सेस देने के लिए। तो यहाँ पर दिया हुआ एक्सेस देने या लेने दोनों के लिए। Change the notification setting, notification setting की कब किस तरीके के नोटिफिकेशन पे हमें वो यूजर मतलब firewall हमारा जो है वो कैसे नोटिफिकेशन प्रोवाइड करे। विंडोज़ डिफेंडर या firewall को turn on and turn off कर सकते हो। जो भी डिफ़ॉल्ट सेटिंग है उसको रिस्टोर कर सकते हो। एडवांस सेटिंग में आप नया रूल क्रिएट कर सकते हो और ये ट्रबल शूट नेटवर्क करने के लिए होता है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है ये ऑप्शन जो कि हमें एडवांस सेटिंग को क्रिएट करने के लिए अलाउ करता है और यहाँ से हम लोग क्रिएट कर पाते हैं एक ऐसा रूल जिसमें हम लोग कस्टम प्रोग्राम ब्लॉक करने के लिए, कस्टम आईपी एड्रेस को ब्लॉक करने के लिए, यानी कि प्रोटोकॉल्स को कस्टम तरीके से पैकेट को फिल्टर करने के लिए प्रोग्राम क्रिएट करते हैं अपने firewall में अलाउ और डिनाई करने के लिए। दूसरा यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है, जैसे ही अलाउ प्रोग्राम करते हो तो turn on and turn off पे, तो टर्न ऑन ज़रूर इसको रखें दोनों ऑप्शन पे, पब्लिक नेटवर्क हो या प्राइवेट नेटवर्क हो, ये आपकी इन्फॉर्मेशन को सिक्योर रखेगा। कहाँ से इसको करना है अभी मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। और ये ब्लॉक ऑप्शन ज़रूर रख दे, क्योंकि अगर नेटवर्क के अंदर कोई भी बंदा गलत एक्टिविटी करने की कोशिश करेगा बाहर से या इनसाइड आउटसाइड दोनों से, तो ये तुरंत उसको ब्लॉक कर देगा और एक नोटिफिकेशन दे देगा और उसका मलेशियस प्रोग्राम रन नहीं होगा। तो आपके सिस्टम की इंफॉर्मेशन सेफ रहेगी, सिक्योर रहेगी और वो किसी को एक्सेस नहीं होगी। दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर नेक्स्ट टॉपिक के बारे में बात करें तो हमारा firewall का जो inbound आउटबाउंड रूल होता है यहाँ से क्रिएट करते हो, जहाँ की मैंने अभी एडवांस सेटिंग करके दिखाया था। यहाँ से आप inbound मतलब होता है इनकमिंग। अगर आप चाहते हो कि आपके इंटरनेट एक्सप्लोरर या पर्टिकुलर किसी प्रोग्राम को कोई एक्सेस ना कर पाए, कोई भी प्रोग्राम आपके कंप्यूटर पे है कि वो बाहर के लोग आपके नेटवर्क के अंदर के किसी भी रिसोर्स को एक्सेस ना कर पाए, तो आप inbound सेटिंग को अप्लाई करते हो। अगर आउटबाउंड सेटिंग आप अप्लाई करना चाहते हो तो ये उनके लिए है, जैसे कि आप चाहते हो आपके नेटवर्क से यूजर हैं कुछ, वो अनवांटेड ट्रैफिक एक्सेस करते हैं आपके नेटवर्क के अंदर, तो इन आउटबाउंड रूल के अंदर उस प्रोग्राम या एप्लीकेशन या प्रोटोकॉल को ब्लॉक कर सकते हो। आप नेटवर्क मॉनिटरिंग टूल का यूज कर सकते हो या सिक्योरिटी रूल को यहाँ पे कनेक्शन में आप चेक कर सकते हो। ओके, तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। अब इस चीज़ को प्रैक्टिकली कर लेते हैं, फिर हम लोग नेक्स्ट जनरेशन firewall यानी कि एन जी एफ डब्ल्यू पे आ जाते हैं। तो हमें सबसे पहले आ जाना होगा अपने firewall की सेटिंग, सॉरी firewall के मशीन पर, जो कि मैं विंडोज़ सेवन यूज़ कर रहा हूँ इस चीज़ को समझाने के लिए, या विंडोज़ टेन पे आप देख सकते हो डिफेंडर यूज़ किया गया है, तो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। तो ये एक विंडोज़ टेन की सेटिंग है। देखो इसमें भी दिया हुआ है कि आप जब कंट्रोल पैनल के अंदर सिस्टम एंड सिक्योरिटी पे आए और उसके बाद आप विंडोज़ डिफेंडर firewall में आ गए, तो यहाँ पे आपको मिलता है प्राइवेट एंड पब्लिक नेटवर्क की डिटेल। अब यहाँ से टर्न ऑन टर्न ऑफ जो भी करना है आप कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट आप देखो मैंने टर्न ऑन करके ब्लॉक मोड को अलाउ कर रखा है, क्योंकि कोई ज़रूरत नहीं होती हमें कोई भी थर्ड पार्टी या ऐसी चीज़ों का एप्लीकेशन या किसी भी चीज़ को एक्सेस करने की, तो मैंने ब्लॉक रखा है। मैं यहाँ पे अगर इसको इनेबल डिसेबल करके स्टेप बाय स्टेप आपको विंडोज़ सेवन के पीसी पर दिखाऊं, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे मिल जाता है लॉगिन पैनल, और मैं यहाँ पे आपको ए टू जेड सारी चीज़ें दिखा पाऊँगा। तो मैं यहाँ से इसको लॉगिन कर लेता हूँ। ओके वेट, ये मैंने दिया पासवर्ड, एंटर कर दिया, ये मशीन लाइव हो गई। अब यहाँ पे देख सकते हो इंटरनेट यहाँ पे एक्सेस हो रहा है, और मैं यहाँ पे अगर इंटरनेट एक्सप्लोरर ओपन करता हूँ, जो भी है यहाँ पे I N T E R internet explorer, और मैंने इसको ओपन कर लिया, और यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये हमारा इंटरनेट एक्सेस हो रहा है। ओके, अभी इस चीज़ को हम अवॉइड करते हैं, कंट्रोल पैनल में आ जाते हैं और यहाँ से आपको सेटिंग दिखाते हैं। सिस्टम एंड सिक्योरिटी में आने के बाद Windows firewall with defender Windows ten में आ जाएगा। अभी यहाँ पे ऐसे है, तो यहाँ पे दे रहा डोमेन नेटवर्क के लिए अभी कनेक्शन ग्रीन है, बाकी सबके लिए मैंने ब्लॉक कर रखा है। तो यहाँ पे यूज रिकमेंडेड सेटिंग में बाय डिफ़ॉल्ट ये कर देगा, बट अगर आप इस पर रखे हो तो कहीं ना कहीं आपका नेटवर्क उतना सिक्योर नहीं है। टर्न विंडोज़ ऑन ऑफ पे आ जाओ और इसको ब्लॉक मोड पे अलाउ रखो। ओके, सभी को टर्न ऑन रखो और ब्लॉक मोड जरूर अप्लाई करके ओके कर दो। अब देखो यहाँ पे सारी सेटिंग कुछ इस तरीके से दिखेगी। ओके, इसके अलावा आप यहाँ पे किसी भी प्रोग्राम को अलाउ करना चाहते हो, जैसे आप चाहते हो कि एक पर्टिकुलर ए प्रोग्राम है उसको आप अपने कंप्यूटर के firewall के साथ इंटीग्रेट करना चाहते हो, तो आपके बाय डिफ़ॉल्ट कुछ यहाँ पे प्रोग्राम है जैसे S M T P, S N M P, remote desktop assistance, कि ये सब firewall इनेबल हो, ब्लॉक हो तब भी ये सब काम करे, तो उनको यहाँ पे आप इनेबल कर सकते हो। कुछ ऐसे प्रोग्राम होते हैं जब आपका firewall इनेबल हो जाता है तो वो यहाँ पे वर्क करना बंद कर देते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपको उस प्रोग्राम को यहाँ पे अलाउ अनदर प्रोग्राम और अपने प्रोग्राम को जैसे मोजिला, फायरफॉक्स, व्हाटएवर है जो भी यहाँ पे हमने उसको क्या कर लेना, यहाँ पे ऐड कर लेना। ऐड कर लेने के बाद आप ओके कर देंगे तो firewall के साथ एक्सेस करना स्टार्ट कर देगा। बाकी जिसकी ज़रूरत नहीं है आप उसको क्लोज कर दो, उसको ऐड मत करो वहाँ पे। ओके, या कोई बाय डिफ़ॉल्ट ऐड हो चुका है आप उसको हटाना चाहते हो तो वहीं से हटा सकते हो। नोटिफिकेशन सेटिंग यहाँ पे अभी आपने देखा, नोटिफाई करे, ब्लॉक करे, सब कुछ, तो यहाँ से आप चेक कर सकते हो। इसके अलावा टर्न विंडोज़ ऑन ऑफ के बारे में सेम वही चीज़ आ जाएगी। इसके अलावा आपको मिल जाता है रिस्टोर सेटिंग, डिफ़ॉल्ट रिस्टोर हो जाएगा। और यहाँ पे एडवांस सेटिंग आपको समझना जरूरी है। एडवांस सेटिंग में आने के बाद कुछ इस तरीके से आपको सेटिंग मिल जाएगी। इस सेटिंग में आपने एक नया रूल क्रिएट करना है। फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ यहाँ से इंटरनेट एक्सप्लोरर प्रोग्राम को ब्लॉक करना कि इनबाउंड आउटबाउंड किसी भी तरीके से ये प्रोग्राम एक्सेस ना करे। तो अभी यहाँ पे देखो मैं इनबाउंड मतलब सबसे पहले बाहर से हमारे नेटवर्क को कोई भी एक्सेस ना करे या जिस भी तरीके से, तो मैंने यहाँ पे क्या कर रखा है, मैं सबसे पहले आ जाता हूँ आउटबाउंड कि हम खुद ना एक्सेस कर पाए, क्योंकि अभी मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ इस प्रोग्राम पे। इसके अलावा बहुत सारे तरीके हैं इसको यूज़ करने का, create new program, port, predefined या कस्टम। जिस भी लेवल पे आप चीज़ों को ब्लॉक करना चाहते हो सॉफ्टवेयर बेस पे, ये सॉफ्टवेयर बेस्ड firewall है, आप यहाँ पे अलाउ कर सकते हो। जैसे मैं अभी चाहता हूँ कस्टम मतलब मैनुअली कुछ क्रिएट करना प्रोग्राम रूल, और सभी प्रोग्राम के लिए या किसी भी पर्टिकुलर एक प्रोग्राम पाथ के लिए, तो कस्टम कर लेते हैं और दिस प्रोग्राम पाथ में ब्राउज कर लेते हैं। और किसके लिए मैं इंटरनेट एक्सप्लोरर, जो कि कंप्यूटर सी ड्राइव के अंदर प्रोग्राम के अंदर इंटरनेट एक्सप्लोरर का फाइल डायरेक्टरी होगा, उसके अंदर ये प्रोग्राम रखा है, इस चीज़ को मैं अलाउ कर देता हूँ। और यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको नेक्स्ट। और कह रहा है किस प्रोटोकॉल के लिए कि कब इंटरनेट एक्सप्लोरर पे ये चीज़ एक्सेस ना हो, तो आप यहाँ से देखो सारी प्रोटोकॉल को अलाउ कर सकते हो या किस लेवल पे, तो मैं सभी प्रोटोकॉल्स के लिए अलाउ कर सकता हूँ या किसी एक सेपरेट के लिए आप सेलेक्ट कर लेंगे। नेक्स्ट करता हूँ। उसके बाद कह रहा है किसी एक आईपी एड्रेस के लिए या मल्टीपल्स ऑफ आईपी हैं तो उनको यहाँ पे ऐड कर दो, तो मैं सभी आईपी के लिए ब्लॉक करना चाहता हूँ। उसके बाद ब्लॉक करना है, नेगोशिएट करना है किस लेवल पे, तो ब्लॉक करना है, नेक्स्ट कर दो। कह रहा है तीन नेटवर्क डेजिग्नेशन है सभी के लिए, यस सभी के लिए। और यहाँ पे आपको एक रूल क्रिएट करना है आई ई एक्स पी, ओके।
तो एल, ओके। उसके बाद आपको ये याद भी रखना, डिस्क्रिप्शन दे सकते हो क्यों आपने ब्लॉक किया है या कोई डिटेल ऐड करनी है, तो अब यहाँ पे हो गया। इसके बाद जब आप इस प्रोग्राम को रिफ्रेश करोगे, रिफ्रेश करने के बाद आपका ये प्रोग्राम पूरी तरीके से एक्सेस करना बंद कर देगा। और जब भी आप यहाँ पे इस प्रोग्राम को डिसेबल करोगे और यहाँ से रिफ्रेश करोगे तो ये प्रोग्राम एक्सेस करना स्टार्ट कर देगा। तो आपने देखा, अगर ये प्रोग्राम की सेटिंग में यहाँ से जाकर ब्लॉक नहीं किया होता तो ये चीज़ शायद वहाँ से इनेबल करने के बाद भी अलाउ नहीं करती, क्योंकि प्रोग्राम ब्लॉक नहीं होगा यहाँ से, ओके। तो मेन ज़रूरी है प्रोग्राम ब्लॉक मोड भी यहाँ से इनेबल होना चाहिए। तो आपने देखा सॉफ्टवेयर बेस पे कैसे प्रोग्राम को ब्लॉक करते हैं। इसको होस्ट बेस्ड firewall भी बोला जाता है, क्योंकि आप हर एक होस्ट के लिए एक पर्टिकुलर प्रोग्राम यूज़ कर रहे हो और ये जब भी एक कंप्यूटर पे इनेबल होता है तो सिर्फ एक कंप्यूटर यानी एक होस्ट को सिक्योर करता है, तो ये होस्ट बेस्ड firewall बोला जाता है। एक नेटवर्क बेस्ड firewall है जो कि मैं आगे आप लोगों को बढ़ाने जा रहा हूँ कि कैसे नेटवर्क बेस्ड firewall का यूज़ किया जाता है। तो दो चीज़ें यहाँ पे होती हैं, पहला एक होस्ट बेस्ड firewall होता है और एक नेटवर्क बेस्ड firewall होता है। ओके, नेटवर्क बेस्ड firewall में क्या होता है कि आपके देखो यहाँ पे मल्टीपल्स ऑफ राउटर हैं, आप देखो यहाँ पे दिया हुआ है मल्टीपल्स ऑफ प्रोग्राम है, राउटर है, और इन राउटर में मतलब एक राउटर है, सॉरी एक राउटर है और एक firewall है यहाँ पे। इन दोनों तीनों में क्या डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है? इंटरनेट एक्सेस हो रहा है, ये नेटवर्क पे ही यानी बाउंड्री पे ही ये firewall लगा दिया गया है। यहाँ से जैसे ही इंटर होगा कोई ट्रैफिक, तुरंत यहाँ पे पहले फिल्टर होगा, तब यहाँ नेटवर्क में आएगा। ओके, बट यहाँ पे अगर होस्ट बेस्ड firewall की हम लोग बात करते हैं, होस्ट बेस्ड firewall, तो यहाँ पे देखो हर एक कंप्यूटर सिस्टम पे वो firewall इनेबल किया जाता है जो कि अभी आपने इनेबल करके चेक किया। लेकिन अब मैं यहाँ पे जा रहा हूँ नेटवर्क बेस्ड firewall को एक्टिवेट करने के लिए। उसके लिए आपको समझना पड़ेगा N G F W next generation firewall के बारे में। नेक्स्ट जनरेशन firewall क्या है, फंक्शन कैसे करता है, ये सारी इन्फॉर्मेशन समझते हैं। तो नेक्स्ट जनरेशन firewall सिस्को द्वारा डेवलप किया गया एक प्रोग्राम है, काफ़ी सी I S C O काफ़ी एडवांस लेवल पे वर्क करता है। इसका जो पॉपुलर सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है वो five zero five, five five zero five है। और नेक्स्ट जनरेशन firewall क्या करता है, प्रोवाइड करता है आपके सिस्टम को सिक्योर करने के लिए application layer as well as network layer, और ये एक काफ़ी सिक्योर प्रोग्राम बोला जाता है। आपके बहुत सारे अप्लायंसेस, प्रोटोकॉल्स एंड चीज़ें सिक्योर करी जा सकती हैं इस firewall के थ्रू। नेक्स्ट जनरेशन firewall है, ये कंपेटेबल होता है और डिफरेंट डिफरेंट तरीके के इंस्पेक्शंस को यूज़ करने के लिए या सिक्योर करने के लिए यूज़ करता है। स्ट्रेटजीज एंड फीचर्स होते हैं इसके अंदर। इंटीग्रेटेड इंट्रूजन प्रिवेंशन सिस्टम होता है, DSIPS तरीके से वर्क करता है, आपको अलर्ट मैसेज देता है, प्रोग्राम्स को ब्लॉक कर देता है, किसी भी तरीके से एक तरीके का ऑटो सेंस करके ये वर्क करता है। Application answers sorry awareness and control to see and block risky apps. इसके अंदर एक मतलब कि ऑटो सेंस वो चीज़ होती है, अगर आप इनेबल कर लेते हो तो ये क्या करता है कि ऑटोमेटिकली सेंस करता है कि कौन सा प्रोग्राम रिस्की है, कौन सा क्या है, और उस तरीके से उस नेटवर्क को लीड करता है। थ्रेट इंटेलिजेंस सोर्सेस यहाँ पे मिल जाते हैं, और थ्रेट इंटेलिजेंस सोर्सेस में किसी भी तरीके के थ्रेट्स आपके नेटवर्क में आने के लिए N G F W firewall से परमिशन मांगते हैं तो तुरंत उनको समझ जाता है और उनको ब्लॉक कर देता है। आप डिफरेंट डिफरेंट पाथ अपग्रेड कर सकते हैं, प्रोग्राम्स ब्लॉक कर सकते हैं, इनसाइड आउटसाइड Security-level इसी के अंदर आप क्रिएट कर सकते हैं। जीरो Security-level से लेके हंड्रेड Security-level तक होता है, जो कि जीरो हमारा हो जाता है इनसाइड, सॉरी जीरो जो हमारा हो जाता है वो आउटसाइड पब्लिक Security के लिए हो जाता है और इनसाइड के लिए हमारा हंड्रेड यूज़ किया जा सकता है। अभी हम लोग इसका प्रैक्टिकली देखेंगे कैसे होता है। होस्ट बेस्ड और नेटवर्क बेस्ड आपको firewall के बारे में बता ही दिया। बाकी यहाँ पे firewall के कुछ सीरीज़ हैं जो कि फायर पावर थाउजेंड सीरीज़ है और इनके डिफरेंट डिफरेंट फीचर हैं। अगर आप थाउजेंड सीरीज के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे स्मॉल और मीडियम साइज ऑर्गेनाइजेशन के लिए होता है। इसके अंदर N G I P S, advance malware protection, U R L filtering का ऑप्शन मिल जाता है। ट्वेंटी वन हंड्रेड सीरीज के उसके अंदर N G I P S W, visibility application control, firewall security, program blocking, malware protection and U R L filtering का ऑप्शन मिल जाता है। ये थोड़ा सा इंटरनेट एज डेटा सेंटर वगैरह के लिए यूज किया जाता है। अगर आपके पास हाई परफॉर्मेंस इन्वायरमेंट है, बहुत बड़े लेवल पे है, तो आप four one thousand four one hundred की सीरीज का firewall यूज करेंगे। इसके अंदर डीडॉस अटैक का भी फिल्टरिंग मिल जाता है कि अगर आपके नेटवर्क में किसी भी तरीके का बॉट अटैक होता है या distributed denial of service attack होता है या आपकी वेबसाइट को डाउन करने के लिए यूज किया गया कोई ऐसा थ्रेट या कोई ऐसा प्रोग्राम भेजा गया है, तो उसको भी ये क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है और इस तरीके के प्रोग्राम से भी आपके नेटवर्क को सिक्योर करता है। नाइन थाउजेंड सीरीज का जो firewall देखा जाए तो ये हमारा service provider, routers, data centers बहुत बड़ी इन्वायरमेंट के लिए होता है और इसके अंदर DDoS attack protection, wire, firewall filtering, advance malware scanning और सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो हम लोग यहाँ पे जो firewall यूज़ करने जा रही है फायर पावर है, आप इसको यूज़ कर सकते हो firewall की Security और इन सारी चीज़ों के लिए। और एन जी एफ डब्ल्यू में हम लोग इनसाइड आउटसाइड के भी Security इस तरीके के कुछ प्रोग्राम और चीज़ों को बनाकर सीखेंगे, समझेंगे और फिर हम लोग आगे आ जाते हैं। firewall में inbound आउटबाउंड के ट्रैफिक रूल को क्रिएट कर सकते हो कि पर्टिकुलर ये पीसी इस पीसी से एक्सेस करे ना करे, ये inbound में काम कर रहा है, ये आउटबाउंड में काम कर रहा है। ओके, तो inbound की ट्रैफिक आउटबाउंड से ना एक्सेस करे, बट inbound में जितने भी हैं वो आपस में कम्युनिकेट करें, आउटबाउंड जितने हैं वो आपस में कम्युनिकेट करें, है ना। तो तमाम तरीके का आपने देखा यहाँ पे कुछ inbound inbound outbound outbound यहाँ पे कम्युनिकेशन कराया और कुछ को फेल किया गया। तो ये चीज़ें कैसे पॉसिबल हैं और ये सारी चीज़ें कैसे करी गई हैं, इसके लिए हमें एक firewall मतलब कि एक सिस्टम जनरेट करना होगा और एक firewall की सेटिंग करनी होगी। उस firewall की सेटिंग के साथ फिर हम लोग इसको समझेंगे। तो मैंने यहाँ पे आपको एक firewall का डायग्राम दिखाना है और इसको समझाना है कि कैसे ये वर्क कर रहा है और उसके बाद आपको इसका lab समझाना है।
तो आप यहाँ पे देखो मैंने इसमें क्या करा हुआ है, थोड़ा सा मैं इसका एक स्क्रीनशॉट लेता हूँ और इस स्क्रीनशॉट में आप लोगों को यहाँ पे अलाउ कर देता हूँ कि कैसे ये चीज़ इम्प्लीमेंट करनी है। और देखो सबसे पहले यहाँ पे ये चीज़ हो जाता है कि हमें इस टोपोलॉजी को समझना, क्योंकि टोपोलॉजी जो समझ में आ गई अगर, क्योंकि अगर ये टोपोलॉजी समझ में आ गई तो सिंपली आप समझ जाओगे कि कैसे सिक्योरिटी लेवल इम्प्लीमेंट किया जाता है एक नेटवर्क के अंदर और कैसे firewall पे आप सिक्योरिटी को अलाउ कर पाते हो, इनबाउंड की ट्रैफिक हो, आउटबाउंड की ट्रैफिक को कैसे आप मेंटेन करते हो, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपने देख लेना होता है। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं इनबाउंड आउटबाउंड की ट्रैफिक और इस पे फंक्शन करने के लिए। तो सबसे पहले आ जाते हैं इस डायग्राम को समझने के लिए। तो सबसे पहला यहाँ पे एक ऑप्शन समझा दूं मैं आपको, ये सर्वर है हमारा जो कि एक वेब सर्वर है जो कि एग्जाम्पल डॉट कॉम है, और हमारे पास एक स्विच है जिसके साथ ये कनेक्ट है, और हमारे पास एक राउटर है जो कि ये आउटबाउंड कनेक्शन के लिए है और ये हमारा इनबाउंड कनेक्शन के लिए है। अब इन दोनों के बीच में हमें इन यूजर्स को एक्सेस दिलाना है कि ये इस वेब सर्वर को एक्सेस कर पाएँ। ओके, तो इनके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इनको एक इनसाइड आउटसाइड रूल में ट्रैफिक में ऐड करना पड़ेगा, कैसे क्या है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे मैनेज करनी होती है। तो हम लोग क्या करेंगे, इन सभी यूज़र्स को अलाउ, पहले तो ये अवेलेबल नहीं होंगे इसको एक्सेस करने के लिए, बट जब भी आप इसको इनसाइड आउटबाउंड और सिक्योरिटी लेवल और जोन के अंदर ऐड करोगे उसके हिसाब से फिर ये वर्क करना स्टार्ट कर देंगे और इस सर्वर को एक्सेस करके कम्युनिकेट या पिंग कर पाएंगे। तो चलिए इसके प्रैक्टिस को हम लोग यहाँ पे करते हैं। तो फटाफट यहाँ पे सबसे पहले हम इस डायग्राम को क्रिएट करेंगे। ओके, इस डायग्राम को क्रिएट करने के लिए कुछ नहीं करना है, हमें समझना होगा कि, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ और एक सिस्को पैकेट ट्रैकर का नया प्रोजेक्ट ओपन कर लेता हूँ। आप साथ में इस प्रोजेक्ट को कर सकते हैं और साथ में जितनी भी कमांड्स मैं एग्जीक्यूट कर रहा हूँ वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी और साथ में उसको नोट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कमांड स्टेप आपको टेलीग्राम चैनल पर अपलोड करने के लिए, तो टेलीग्राम चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन कर लेंगे और वहाँ पे आपको ये प्रोजेक्ट और नोट्स आपको मिल जाएगा, मतलब जो भी कमांड स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूँ ये सब आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करना है, एक firewall ले लेना है। तो firewall के लिए 505 मैंने ये डिवाइस ले लिया। अब इस डिवाइस से हम कुछ क्लाइंट्स कनेक्ट कर दे रहे हैं जिनको हमें आगे चल के अलाउ करना है कनेक्शन। तो तीन कनेक्शन मैंने ले लिया। एक वेब सर्वर मैं ले लेता हूँ जो जिसको ये क्लाइंट एक्सेस करेंगे, और एक मैं राउटर ले लेता हूँ। इस राउटर के थ्रू ये लोग क्या करेंगे, इस नेटवर्क ट्रैफिक तक जाएंगे। और बीच में मुझे एक स्विच लेना होगा जिसके थ्रू हम इसको कनेक्ट कर रहे हैं, या तो मैं डायरेक्ट कनेक्ट कर सकता हूँ, सॉरी स्विच लेना है, राउटर नहीं।
तो मैंने इसको ले लिया और मैंने यहाँ से firewall को दोबारा से ऐड किया। उसके अलावा मैंने यहाँ से स्विच को एक एक्सेस कर लिया और फिर इनके साथ मैं कनेक्शन अलाउ कर देता हूँ। कनेक्शन के लिए मैं यहाँ का पहला पोर्ट इसके साथ E zero slash zero F zero slash zero के साथ ऐड कर देता हूँ और इसका हमारा यहाँ पे कनेक्शन हो जाएगा। ये सिंपल बस कनेक्शन तो आप लोगों को पता ही है, क्योंकि सी सी एन ए पर 200 प्लस वीडियोस मैं दे चुका हूँ आप लोगों को, बस आप लोगों को देखना है, पढ़ना है, समझना है। ये देखो ई जीरो स्लैश वन है, ये स्लैश टू है, E zero slash three number port है। ओके, अब इन सब चीज़ों की आईपी एड्रेस को सबसे पहले हम लोग समझते हैं। अगर गाइज यहाँ पे बात करता हूँ मैं सबसे पहले कि हमारा जो पोर्ट नंबर है और ये सब कैसे वर्क कर रहा है, तो हमारे पास ये जो वेब सर्वर है ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल डॉट कॉम पे काम कर रहा है, E X A M P L example dot com एक वेब सर्वर है जो कि काम कर रहा है और यही हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम प्लस ये डी एन एस सर्वर का भी रोल प्ले कर रहा है। तो इन दोनों के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस सर्वर को एक आईपी एड्रेस प्रोवाइड करते हैं। इस आईपी एड्रेस इसको यहाँ कहाँ से मिलेगा, जो भी हमारा इस फास्ट इथरनेट के लिए आईपी एड्रेस दिया गया होगा। तो इस फास्ट इथरनेट के लिए जो आईपी एड्रेस मैं एफ जीरो स्लैश वन के लिए प्रोवाइड कर रहा हूँ two zero two five six two one five dot one है, जो कि ट्वेंटी फोर बिट नेटवर्क पे वर्क कर रहा है और ये चीज़ इसके लिए वर्क करेगी। तो अब यहाँ पे two zero two dot five six dot two one five dot two हमारा हो जाएगा, यही हमारा एग्जाम्पल डॉट कॉम का आईपी हो जाएगा और यही हमारा डीएनएस सर्वर का भी रोल प्ले कर रहा है। इसका सबनेट मास्क आपको पता ही है क्या होगा। इसके अलावा साथ में इसको two zero two five six two one five dot one कर लेना है, इसका गेटवे यहाँ पे हो जाएगा, ये गेटवे का काम करने लगा। इसके बाद फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश जीरो पे हम आ जाते हैं और यहाँ पे जो आईपी एड्रेस मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ one nine two one six eight zero dot one, ये भी ट्वेंटी फोर बिट नेटवर्क पे काम कर रहा है, सी क्लास की आईपी है। ओके, तो ये हमारा इधर का एरिया हो गया। ये हमारा स्विच है, स्विच पे कोई भी कम्युनिके कोई भी प्रोटोकॉल या कुछ भी अलाउ नहीं करना है। इसके साथ में आपको और भी कुछ कॉन्फ़िगरेशन समझनी है यहाँ पे, जो कि आप देखो ये वाला जो पोर्ट है ई जीरो स्लैश जीरो, इसका जो आईपी एड्रेस है one nine two dot one six eight dot zero dot two है और ये हमारा ट्वेंटी फोर बिट नेटवर्क पे काम तो कर ही रहा है, बट आउट आउटसाइड ट्रैफिक के लिए ये वर्क कर रहा है। आउटसाइड ट्रैफिक कैसे हुआ, क्योंकि इन क्लाइंट्स के लिए ये बाहर जाने का एक सोर्स है। ओके, और आउटसाइड ट्रैफिक होने के साथ साथ ये जो वर्क कर रहा है ये वीलैन टू में वर्क कर रहा है, यानी कि हमें एक वीलैन क्रिएट करना पड़ेगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये वीलैन वन में सारी चीज़ें वर्क कर रही होती हैं। इसके साथ में अगर मैं बात करूं तो ये जितने भी क्लाइंट कंप्यूटर हैं इन सभी का जो आईपी एड्रेस है वो हमारा हो जाएगा 172 की रेंज में। तो हम लोग यहाँ पे काम कर रहे होंगे आ, इन सभी के लिए एक आईपी एड्रेस 172.168.0 डॉट की रेंज में हम लोग इन सभी को आईपी एड्रेस प्रोवाइड करेंगे। ओके, तो ASA firewall पे हम लोग इसको यूज़ करेंगे और इसको 16 है क्योंकि बी क्लास की आईपी है तो ये वर्क कर रही होगी। ओके, तो अब ये जो एरिया है ये हमारा VLAN 1 में काम कर रहा होगा। इन सभी पोर्ट को VLAN 1 के अंदर ऐड करना होगा और ये हमारा एक तरीके का बोला जाए तो इनसाइड ट्रैफिक के लिए अलाउ है। ओके, तो इनसाइड के लिए हो जाएगा। तो एक काम करते हैं हम लोग यहाँ पे इसको इनसाइड में ऐड कर लेना है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले firewall की सेटिंग को समझना है, firewall पे कैसे क्या करना है और यहाँ पे तो ये सब पे हमें एक डीएचसीपी सर्वर भी अलाउ करना पड़ेगा क्योंकि डीएचसीपी सर्वर हमारा firewall के थ्रू होगा और उस पर वर्क करेगा। तो हम लोग ASA firewall की कॉन्फ़िगरेशन के पार्ट को यहाँ पे कवर करते हैं। ASA पर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक डीएचसीपी सर्वर अलाउ करना पड़ेगा। ओके, डीएचसीपी सर्वर का जो आईपी एड्रेस होगा या जो कुछ भी होगा आ, इसको हम लोग सर्व प्रोवाइड करेंगे। स्टार्टिंग आईपी, स्टार्ट आईपी जो होगा वो 172.168.0.2 से, क्योंकि इस रेंज में हमने यहाँ पे आईपी दे रखा है। और जो एंड आईपी होगा वो प्रोवाइड होगा इसको 172.168.0.100 तक, फॉर एग्जांपल इतना। ओके, और ये सारे VLAN 1 में काम कर रहे होंगे। इसके साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं ISP router का, तो ये हमारा ISP router है और ये हमारा ISP router का आईपी एड्रेस आपको यहाँ पे पता ही है। और हमारा जो inbound आउटबाउंड, सॉरी ये हमारा आउटबाउंड के लिए, सॉरी ये हमारा इन इन इनसाइड का एरिया है। ओके, और ये हमारा जो है ये आउटबाउंड के लिए हो जाएगा। उसके बाद ये जो एरिया आप 192 का देख रहे हो ये हमारा इनबाउंड के लिए वर्क कर रहा है, मतलब इधर के कनेक्शन के लिए firewall पे आने का एक सोर्स ये है। तो इन इनबाउंड के लिए ये ट्रैफिक है और ये आउटबाउंड के लिए ट्रैफिक है। ओके, ये आउटसाइड ट्रैफिक को यहाँ से जाना है और इनसाइड ट्रैफिक यहाँ से अंदर आएगा। ये firewall के इधर आने वाली ट्रैफिक इनसाइड हो जाएगी, उधर आउटसाइड हो जाएगी। तो अब इस चीज़ को मैनेज कैसे करना है, तो आइए थोड़ा सा इसको डिटेल में समझते हैं। अब इसके लिए हमें सबसे पहला ऑप्शन क्या यूज़ करना पड़ेगा, आपको आ जाना है ASA firewall की कॉन्फ़िगरेशन पर। तो मैं आ जाता हूँ ASA firewall पर और यहाँ से आ, सबसे पहले तो मैं इस सर्वर पर आईपी एड्रेस प्रोवाइड कर दूँ इसे इसके कॉन्फ़िगरेशन में आ जाना two zero two five six two one five dot two and two zero two five six two one five dot one और ये हमारा डन हो गया। दूसरा काम हमें firewall की कॉन्फ़िगरेशन को लेकर चलना है, तो हम यहाँ पे आ जाएंगे और सबसे पहले आपको यहाँ पे इनेबल करना है और शो कर लेना है, शो और रनिंग कॉन्फ़िगरेशन। तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, इसकी कुछ डिफ़ॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन रन हो रही होंगी। तो एंटर करके देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे आईपी एड्रेस हमारा VLAN 1 पे वर्क कर रहा है और यहाँ पे DHCP server work कर रहा है। तो इन सब चीज़ों को हमें सबसे पहले क्या करना है, हटा देना है। तो हम आ जाएंगे कॉन्फ़िगरेशन मोड पर और यहाँ पे no interface VLAN sorry पहला interface VLAN one no IP add. Okay, तो ये देखो हमारा एड्रेस रिमूव हो गया। उसके बाद नो डीएससीपी, यानी कि ये पूरी की पूरी कमांड को हमें यहाँ से, मतलब ये पूरे का पूरा ये क्या कर लेना है, पेस्ट करके रिमूव कर देना है। तो ये दोनों चीज़ रिमूव हो जाएगी। एक बार वेरीफाई कर लेते हैं, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट अगर ये रहेगा तो आपको प्रॉब्लम होएगी। तो यहाँ पे सब कुछ हट गया। इनसाइड और आउटसाइड का एरिया अगर बात करा जाए, आउटसाइड का जो एरिया है वो जीरो पे है इसका Security-level, क्योंकि बहुत ही हाई Security चाहिए होता है। और इनसाइड मतलब होता है ये एरिया हंड्रेड पर वर्क कर रहा होता है। यहाँ पे ये देखो इनसाइड हंड्रेड पर है, आउटसाइड लेवल जो है जीरो पर है, है ना। तो ये लेवल है जीरो सबसे हाई प्रायोरिटी की Security चाहिए होता है, और हंड्रेड मतलब चलता है, काम चला हुआ है। ओके, तो ऐसे कॉन्फ़िगरेशन मोड पर आ जाते हैं और सबसे पहले हम लोग यहाँ पे वीलैन को आईपी देते हैं अपनी नीड के अकॉर्डिंग। तो इंटरफेस स्पेस वीलैन वन, आप इस डायग्राम को फॉलो कर सकते हो। वीलैन वन पे मैंने क्या आईपी दिया हुआ है, 172 की रेंज में दे रखा है, तो सेम मैं वही यहाँ पे फॉलो करने वाला हूँ। इंटरफेस स्पेस वीलैन वन, और इस आईपी, इस पर जो आईपी एड्रेस मैं दे रहा हूँ one seventy two one sixty eight zero dot one zero dot one two five five two five five zero dot zero, और नो शटडाउन करके इस पोर्ट को ऑन कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपने तो नो शटडाउन यहाँ पे वीलैन पे करने की ज़रूरत नहीं है, जो पोर्ट डाउन होते हैं उन पे नो शटडाउन कमांड एग्जीक्यूट करने की ज़रूरत पड़ती है, बट नो इशू चलता है। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक नेम इफ़ क्रिएट करना पड़ेगा, नेम इफ़, और यहाँ पे आपको इनसाइड एड्रेस क्रिएट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा जो 172 है ये इनसाइड के एरिया में है, तो I N S I D E inside और एंटर कर देना है। उसके बाद Security-level यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। इनसाइड का Security-level 100 पे रखना है, ये आप इसका लेवल है, कुछ भी क्रिएट कर सकते हो। जैसे कि अगर आप यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा के देखो तो जीरो टू हंड्रेड के बीच में इसकी वैल्यू होती है, तो प्रायोरिटी वैल्यू हम लोग हंड्रेड डिफ़ॉल्ट है तो इसको रख देते हैं, कोई इशू नहीं है। Okay, interface space E zero slash zero पे आ जाते हैं, मतलब कि सेकंड हमारा E zero slash zero, E zero slash zero one nine two की रेंज में यहाँ पे आईपी को लीड कर रहा है, तो हमें इस आईपी एड्रेस को यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर देना है। आईपी एड्रेस लेना है, यानी कि sorry sorry interface E zero slash zero, तो जीरो स्लैश जीरो पे अभी हम लोग जो आईपी देंगे वन नाइन टू का देंगे, बट उससे पहले इन सभी इनसाइड ट्रैफिक के लिए जितने भी पीसी हैं इन सभी को एक मतलब कि इस इंटरफेस ई जीरो स्लैश वन इन सभी को switch port access VLAN one के अंदर दे देते हैं, एक्सेस और वीलैन वन। ओके, ये हो गया। ऐसे ही हमारा टू नंबर का जो पीसी है, ये वाला पीसी, इसको भी एक्सेस वीलैन वन में ऐड कर देना है। ऐसे ही हमारा थ्री नंबर का जो पोर्ट है इसको भी वीलैन एक्सेस वन में कर देना। तो ये तीनों एक वीलैन में काम करने लगे, इनसाइड Security-level हंड्रेड पे वर्क कर रहे हैं। पहला काम हमारा इस एरिया का कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपको आ जाना है सेकेंड वीलैन पर, जो कि इंटरफेस स्पेस वीलैन टू है, और वीलैन टू का आईपी एड्रेस आपको यहाँ पे दिख रहा है। तो आपको आईपी एड्रेस करना है one nine two one six eight zero dot 2, राइट, 255 255 255 0 और ओके कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेम if command execute करना है, सॉरी नेम if, और यहाँ पे आउटसाइड, ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा, outside S I D outside और एंटर कर देना। Security-level जो यहाँ पे होगा जीरो होगा क्योंकि हाई एंड प्रायोरिटी चाहिए होगा। Interface space E zero slash zero और अब यहाँ पे E zero slash zero outside traffic में है तो आपको यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा ये किस पोर्ट को एक्सेस कर रहा है। तो स्विच पोर्ट एक्सेस वीलैन 2 में ये काम कर रहा है। आपने ये भी कॉन्फ़िगर करके सिंपल जो अभी सामने डायग्राम में दिख रहा है वही चीज़ मैं यहाँ पे अलाउ कर रहा हूँ आपको। ओके, इतना कर लेने के बाद आपको कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे डन हो जाएगा आईएसपी का इतना। अब एक बार आप अपने राउटर पे आ सकते हैं। राउटर पे आने के बाद सीएलआई मोड पे और राउटर की कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे आपको करना है। सबसे पहले नो लिखकर आप राउटर के कॉन्फ़िगरेशन मोड पर आ जाओ। होस्ट नेम आप चाहो तो चेंज कर दो, आईएसपी आर मैंने कर दिया, आईएसपी राउटर कर दिया। और इस राउटर पे अब आपको कमांड्स एग्जीक्यूट क्या करना है, तो सबसे पहले इस पोर्ट को आईपी देना है। तो राउटर पे जो आईपी पड़ी हुई है एफ जीरो स्लैश जीरो, इस पोर्ट को नो शट डाउन कर लिया। आईपी एड्रेस मेरे को क्या देना है यहाँ पे, simple one nine two one six eight zero dot one two five five two five five two five five zero. Okay, इतना करके आपने ओके कर दिया। अब देखो यहाँ पे कनेक्शन हमारा हो चुका है, नो शट डाउन कमांड चल चुका है। Interface space F zero slash one command क्या है, यहाँ पे वन, वन जो है टू जीरो टू की रेंज में आईपी है, तो IP address two zero two five six two one five dot one two five five two five five two five five zero और इस पोर्ट को भी नो शट डाउन टर्न ऑन कर देना। आप देखो राउटर से लेके हर जगह की कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे ओके हो गई। अब आपको यहाँ पे एक और काम कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे रिप कमांड या कोई भी एक पर्टिकुलर राउटिंग कमांड एग्जीक्यूट कर देना, क्योंकि आपका यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट क्लास की आईपी है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे यूज करने जा रहे हैं राउटर स्पेस रिप, ओके। और राउटर रिप करने के बाद हम यहाँ पे ऐड कर देंगे आ, इसकी पर्टिकुलर नेटवर्क आईडी और होस्ट आईडी। तो यहाँ पे दो नेटवर्क आईडी है, पहला 192 और 202। तो हम दोनों को क्या कर देंगे, network one nine two one six eight dot zero dot zero और दूसरा नेटवर्क हमारा हो जाएगा two zero two five six two one five dot zero. तो दो नेटवर्क में हमें कोई इशू नहीं था, यहाँ पे मैंने काम करके डन कर दिया है ना, आईपी रूट करा दिया। अब हमें यहाँ पे कुछ नहीं करना है। उसके बाद आप यहाँ से किसी भी पीसी से एक बार रिप्लाई लेकर चेक कर लो कि आपका जो पीसी है, मतलब कि जो सर्वर है two zero two five six two one five dot two, उससे रिप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फिलहाल यहाँ पे रिप्लाई हमें मिलता है या नहीं मिलता है चेक कर लेते हैं, और उसके बाद इसको रूल के अंदर हम ऐड करेंगे। अभी टाइम आउट का ऑप्शन आ रहा है, टाइम आउट हो रहा है, तो अभी हमें यहाँ पे रिप्लाई नहीं मिल रहा है। अब दोबारा से हमें ASA firewall पर आ जाना है और इसके लिए एक रूल क्रिएट किया आपने, सब कुछ किया। अब इसको अलाउ डिनाई जो भी है वो चीज़ करनी है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ASA firewall पे डीएचसीपी सर्वर बनाना है ताकि इन सबको पहले आईपी एड्रेस मिले। तो हमें लिखना पड़ेगा DHCPD, okay, address एड्रेस के बाद आपको लिखना पड़ेगा 172 DHCP address में हम 2 से लेकर कहाँ तक आईपी देना चाहते हैं, 100 तक। ओके, स्टार्ट आईपी और एंड आईपी मैंने यही दिया था। और किसके लिए मैं अलाउ कर रहा हूँ, इनसाइड के लिए। Wait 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 wait, D S C P D, okay, उसके बाद ए डबल डी एड्रेस और one seventy two one sixty eight zero dot two से लेकर one seventy two one sixty eight zero dot hundred तक I N S I D E, I N S I inside, enter. क्या दिक्कत है? D S C P D address, उसके बाद क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, आईपी एड्रेस की डिटेल ये पूछ रहा है। ओके, तो one seventy two dot one sixty eight dot zero dot two space one seven two dot one six eight dot zero dot ten कर लेते हैं, I N S I D inside, enter. Invalid input dedicated at marker, wait. So guys, यहाँ पर जो आईपी एड्रेस है उसका लिखने का सीक्वेंस थोड़ा सा डिफरेंट है। I D S C P D address, okay, one seventy two dot one six eight dot zero dot two से हाइफन लगाना है यहाँ पे one seventy two one sixty eight zero dot hundred और यहाँ पे इनसाइड आपको लिखकर एंटर कर देना। अब देखो आपका डी एस सी पी यहाँ पे वर्क करना स्टार्ट कर दिया और डी एस सी पी जैसे ही वर्क हो जाएगा आपको डी एन एस की एंट्री यहाँ पे कर देनी है। तो D S C P D sorry D S C P D N S space two zero two five six two one five dot two, okay, enter कर दिया आपने। इतना कर लेने के बाद आपको क्या करना है, सभी पीसी पर आ जाना है और चेक कर लेना आईपी मिल रहा है कि नहीं। आईपी की कॉन्फ़िगरेशन डीएससीपी, तो इनको one seventy two one sixty eight zero dot two सब कुछ मिल रहा है, ओके देन फाइन, बहुत अच्छी बात है, ये हो गया, डन हो गया। और इधर भी हमारा थ्री मिल गया, ओके डन। इधर भी फोर मिलना चाहिए तो डन, ये हो गया। अब आपने देखा इतना हो जाने के बाद आपको नेक्स्ट कुछ कमांड्स का प्रोसीजर फॉलो करना है और चेक करना है। तो एक बार आप देख लेता हूँ क्या आईपी दे देने के बाद हमारा काम हुआ या नहीं हुआ। अभी अनरीचेबल आ रहा है क्योंकि अभी मैंने रूल क्रिएट किया और सब कुछ किया लेकिन ऐड नहीं किया, इनसाइड आउटसाइड की ट्रैफिक के अंदर ऐड नहीं किया। तो हमें दोबारा से क्या कर लेना है, ASA firewall की कॉन्फ़िगरेशन पे आ जाना है। ओके, ASA firewall पे आ जाना है और यहाँ पे आपको कुछ कमांड्स फॉलो करना है, जैसे आईपी सबसे पहले तो एक रूट क्रिएट करना है ASA firewall पर ही, जो कि कमांड रहेगा कॉन्फ़िगरेशन मोड पर रूट आउटसाइड ज़ीरो ज़ीरो कर लेना है किसी भी नेटवर्क के लिए। और आउटसाइड को लेकर कौन जा रहा है, वन, क्योंकि हमारे आउटसाइड जाने का यही एक रास्ता है। इसको मैंने अलाउ कर दिया। अलाउ करने के बाद ये डन हो जाता है और उसके बाद हमें क्या करना होता है, ASA पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना होता है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट के लिए हम एक बार एग्जिट करते हैं, सॉरी कॉन्फ़िगरेशन मोड पे O B J E C T नहीं आ रहा है, क्वेश्चन मार्क, तो ऑब्जेक्ट है तो, तो O B J E C T object space, object space लिखने के बाद नेटवर्क, और यहाँ पे कोई भी एक नेटवर्क का नेम दे देना है। फॉर एग्जांपल मैं डोमेन नेम ही यहाँ पे एज अ नेटवर्क नेम दे देता हूँ और एंटर कर देता हूँ। अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट नेम के अंदर आप आ गए। अब आपको एक सबनेट क्रिएट कर लेना है। तो मैंने सबनेट लिखा और सबनेट में मैं यूज कर लूँगा जो भी हमारा नेटवर्क डिटेल है। तो zero dot zero two five five two five five ये मेरा सबनेट है। ओके, इसको यूज करने के बाद हमें नेट का ट्रांसलेशन लगाना है, किसके लिए, इनसाइड आउटसाइड के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा inside comma O U T outside O U T S I D side, और इसको ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। और उसके बाद D Y N A dynamic, dynamic और interface I N T E interface और एंटर कर दिया। ओके, इतना कर लेने के बाद आपको एक्सेस लिस्ट क्रिएट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं एग्जिट लिख दूँ या एंड लिख दूँ, एग्जिट सॉरी कॉन्फ़िगरेशन मोड पे आपको एक्सेस लिस्ट क्रिएट करना है। तो एक्सेस लिस्ट सबसे इंपॉर्टेंट होता है, access list. Okay, access hyphen list space. Okay, अब एक्सेस लिस्ट के बाद मेरे को यहाँ पे ऐड करना है, एक लिस्ट क्रिएट करनी है। तो मैं लिस्ट वन से क्रिएट कर लेता हूँ, और किसके लिए, एक्सटेंडेड के लिए। एक्सटेंडेड पे मैं परमिट करता हूँ किसको, टीसीपी को। ओके, और टीसीपी को किसके लिए, किसी भी आईपी से किसी भी आईपी के लिए, और ओके कर दिया। ओके, तो दो एक्सेस लिस्ट यहाँ पे आपने क्रिएट कर लेना है, एक्सेस लिस्ट वन, और यहाँ पे आपको क्या कर लेना है अभी लिस्ट, सॉरी आपने पहली जो लिस्ट क्रिएट किया था access list, list one, list one के बाद आपको यहाँ पे देना था access list one extended permit TCP. Okay, और ऐसे ही access list one extended permit ICMP, एक टीसीपी में ऐड कर देना और एक आईसीएमपी, यानी कि जो इको मैसेज को लीड कर रहा है, incoming sorry internet control message protocol ICMP enter कर दिया। ओके, दोनों एंटर करने के बाद एक ग्रुप लिस्ट क्रिएट करना है। तो ग्रुप के लिए हमें A double C E S S access hyphen group और इस ग्रुप में अब बता देना है कि इस लिस्ट वन के अंदर जो प्रोग्राम है, राइट, एक्सेस लिस्ट वन के अंदर जो प्रोग्राम है वो इनबाउंड इंटरफेस से क्या करे, कम्युनिकेशन स्टार्ट करे आउटसाइड ट्रैफिक के लिए। एंटर कर देना है। एंड फाइनली इतना कर लेने के बाद हमारा कम्युनिकेशन चेक करना है कि अलाउ हुआ या नहीं। तो एक बार वेट करते हैं, अब आ जाना चाहिए क्योंकि हमने अलाउ कर दिया इनबाउंड आउटबाउंड ट्रैफिक के लिए इनको ये एक रूल के साथ, और ये वर्क करेंगे। थोड़ा सा टाइम ले सकता है रिप्लाई लेने में। देखो आ गया, तो ये हमारा कम्युनिकेशन डन हो गया। तो इस तरीके से हम लोग firewall रूल या जो कुछ भी ये क्रिएट करते हैं। आप इसकी डिटेल्स को फाइंड कर सकते हो using different different show space running details के थ्रू कि कहाँ पे क्या यूज़ किया गया, इनबाउंड आउटबाउंड ट्रैफिक क्या यूज किया गया है, और साथ में शो स्पेस क्वेश्चन मार्क लगा के आप देख सकते हो एक्सेस लिस्ट पता करना है या आपको वीलैन के बारे में पता करना है, इंटरफेसेस के बारे में पता करना है, DHCPD के बारे में पता करना है और नेट के बारे में पता करना है। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाती हैं। इवन देन एंटर करके और भी चीज़ें आप देख सकते हो। तो show space access list, sorry show space access list enter, तो आपको एक्सेस लिस्ट में यहाँ पे पता चल जाएगा किसको अलाउ किसको डिनाई कैसे क्या किया गया है। क्वेश्चन मार्क लगा के, सॉरी कुछ नहीं यहाँ पे, बस यही सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। राउटिंग कैसे करी गई है, show space IP space enter, तो आपका आईपी रूट के बारे में बता देगा कि सिस्टम आईपी एड्रेस कौन कौन सा यूज कर रहा है, मैनुअल आईपी कहाँ पे यूज है, वीलैन वन के लिए इनसाइड के आईपी आउटसाइड के आईपी वर्क कर रही है, सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। आईपी के अलावा आप यहाँ पे हाँ, आप ई कुछ मोड चेक करने के लिए सब कुछ दिया हुआ। ओके, आईपी डीएचसीपी में लिखूँ तो कुछ आता है क्या? डीएचसीपी नहीं आ रहा है। ओके, एड्रेस आ रहा है, क्वेश्चन मार्क लगाया कुछ नहीं, एंटर कर दिया। आईपी एड्रेस में भी वही सेम चीज़ आ रही है। तो वेरिफिकेशन के लिए शो करके आप सारी चीज़ों पे चेक कर सकते हैं, आपका रिप्लाई आने लगा। firewall की कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस तरीके से होती है। आई होप कि ये firewall का जो सिक्योरिटी सिस्टम है आपको समझ में आया होगा। एंड मैं कोशिश करूँगा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा और CCNA का कंप्लीट सिक्योरिटी आपको मैं वन वीडियो में देने वाला हूँ, जिसकी बुक रेडी हो गई है और मैं आपको बहुत जल्दी ही one video series complete provide करने वाला हूँ CCNA security certification को लेकर। I know कि इसी में इंक्लूड कर दिया गया है नए वाले के साथ, बट उसका कंप्लीट प्रोग्राम एक साथ एक वीडियो में आपको मिलेगा। तो कितने लोगों को वो वीडियो चाहिए? अगर जिन लोगों ने यहाँ तक ये वीडियो देखा होगा, आई एम श्योर कि वो कमेंट करके बताएंगे कि यस आप CCNA security चाहते हो, कमेंट करके बताओगे और हम लोग नेक्स्ट वीडियो में उसको कवर करने वाले हैं। तो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.